हेलो वेल्कम टू मैं चैनल मोईसस लेक्चर बच्चों आज मैं आपको स्टाटिस्टिक्स के मोड का कॉंसेट लेके आए हूं आप लोगों के लिए देखिए मैंने मीन मोड मीडियन लेस देन हो जाए मोड देन हो जाए सब कुछ डाल दिया है मिसिंग फ्रिक्वेंसी मीन से कैसे इसे करते हैं मीडियन से कैसे सब कुछ मैने अपलोड कर दिया एक मिंसिंग फ्रिक्वेंसी मोड से कैसे फांड हॉट गरते यह और रह गया आपके लिए तो मैं आज यह आपके लिए question लेके आया हूँ देखे हमें यहाँ पर question दिया हुआ है बच्चों आप मेरे description और देख लीजेगा मैं description में अपने सारे pages का Instagram, Facebook, Unacademy अपनी join button सबके link देदूँगा आप description में वहाँ से मुझे follow कर सकते हैं और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like करना मत भूलिएगा देखे बच्चों the mode of the following series is 36 आपको एक यहाँ पर series दी हुई है data दिया हुआ है जिसका mode आपको 36 बोला है find the missing frequency in it आपको इसमें missing frequency find out करनी है बस जो मैंने x ले रखी है यहाँ पर missing class होनी चाहिए ठीक है model class जो होगी वैसे तो model class निकालने का एक दूसरा तरीका है ठीक है लेकिन वो देखते है model class में कि सबसे highest frequency कौन सी है तो उसके साब से हम ले लेते हैं लेकिन बच्चों अगर इसमें आप देखा जाए तो इस समय तो सबसे highest जो है 16 है पर अगर मानली जो कोई कहें कि साहिए यहाँ पर x की जगह अगर 17 होता या आ जाए तो फिर तो यह maximum यह बानी जाएगी तो हम इसे तो नहीं ले सकते model class ऐसे तो जब तक यह variable रहेगा तब तक हमें तो नहीं पता न क्या होगा हम अभी इस समय तो इसे कह सकते हैं कि चलो 16 highest है लेकिन फिर क्या होगा अगर x यहाँ पर ज्यादा आ गया 16 जटो तो उसमें contradiction होगा तो इसलिए बच्चों इसमें model class निकालने का एक तरीका है कि जैसे इसका mode कितना दिया है 36 तो 36 बीच में किसके आ रहा है 30 और 40 के बीच में आ रहा है आ रहा है यह देख रहा है class interval इसके बीच में आ रहा है तो यानिकि यह इसकी model class मानी जाएगी यह देखते हैं कि वह जो mode है वह किसके बीच में लाए कर रहा है तो बच्चों आप लिखेंगे since क्योंकि 36 lies between 36 जो है वो lie कर रहा है between 30 to 40 ठीक है 30 to 40 के बीच में आ रहा है therefore model class जो हो जाएगी बच्चों वो हो जाएगी आपकी 30 to 40 तो model class आपकी 30 to 40 हो जाएगी अब देखिए हमारे पास में mode का जो formula होता है वो होता है L plus F1 minus F0 upon 2F1 minus F0 minus F2 into H students इसको आप F0 भी कह सकते हैं F0 भी कह सकते हैं सब्सक्रिप्ट में लगता है एक ही बात है ठीक है अब देखिए mode मुझे दिया हुआ है कितना दिया हुआ है 36 L मतलब होता है lower limit of the model class कितनी है model class की lower limit 30 plus F1 F1 का मतलब होता है frequency of the model class model class ही है इसकी frequency कितनी है 16 minus F0 का मतलब होता है यहाँ पे frequency preceding to the model class model class से पहले वाली X जो मैंने पहले ही लिख दी है ठीक है 0 का मतलब पहले वाली frequency जो होती है model class से पहले वाली upon में क्या आएगा 2 F1 की जगे फिर से 16 आ जाएगा F0 की जगे X आ जाएगा और बच्चो F2 का मतलब इसमें होता है frequency succeeding to the model class model class के बाद वाली जो होती है कितनी आ रही है 16 के बाद 12 इंटू H का मतलब होता है class size कितना gap है 10 का gap है तो 10 लिखेंगे ठीक है बच्चो और भी आपको mode का concept clear करना है तो आप मेरी mode वाली वीडियो देखिए playlist में पढ़ी होगी ठीक है यह 6 तो as it is रहा है 16 minus x as it is रहेगा अपॉन में यह कितना बचेगा 32 में से 12 हुए तो 20 minus x इंटू में कितना चल रहा है 10 सही ना बच्चो 10 ही तो रहेगा अब cross multiplication से इसमें 6 का multiply होगा तो यह 120 minus 6x और यह 10 का इसमें होगा तो 160 minus 10x 10x इदर आके positive हो जाएगा तो 4x बचेगा finally क्योंकि 10x इदर आके plus हो जाएगा 10x में 6x जाएगे तो 4x और यह 120 उदर जाके minus हो जाएगा कितना बचा 40 तो बच्चो x की जो value आ रही है वो आ रही है 10 यानि कि देखिए missing frequency यहाँ पर आएगी 10 जो 16 से कम है यानि कि यहाँ पर हमारा proof भी हो गया कि हाँ यह model class भी हमारी साही ली गई है ठीक है तो students यह इसका method था mode दिया हो तो missing frequency ऐसे find out होती है I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे like कीजिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को share कीजिए, bell icon को hit कीजिए ताकि आप सारी notifications पास सकें और मैंने अपने सारे link दे दी है, आप मेरे pages को Instagram पर मुझे follow कर सकते है Thank you so much, अगली वीडियो बहुत जल्द आएगी